दोस्तों, सर्दियाँ शुरू हो गई है, सर्दियाँ शुरू होती हम सबके घर में Stuff पराठे बनाए जाते हैं। उन्हीं में से आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही हेल्दी मेथी के पराठे। ये खाने में तो लाजवाब है ही, साथ में बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। साथ में हम बनाए हैं इसके हरे धनिए की चटनी। तो आज मैंने ये मेथी के पराठे कैसे बनाए, चलिए वीडियो बनाना शुरू करते हैं।
मेथी के पराठे बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक bowl मेथी को अच्छे से धो के बारीक बारीक काट लिया है। इस तरीके से अगर हम मेथी को काट के आटे में गूँथेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। मैंने एक परात में दो बाउल गेहूं का आटा लिया है, उसी में हम इस मेथी को डाल के आज ये क्रिस्पी पराठे बनाएंगे। तो हमने यहाँ पे दो बाउल आटा ले लिया है गेहूं का। अब इसमें हमने जो ये मेथी के पत्ते धो के अच्छे से साफ़ करके काट लिए हैं बारीक, वो इसमें डाल देंगे। हमें मेथी के पत्तों को उबालना नहीं है, डायरेक्ट इसी तरह से इसे हमें डालना है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच अजवाइन। तो अजवाइन को मैं थोड़ा सा हाथों में क्रश करके डालूंगी, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। मैं यहाँ पे डालूंगी एक चम्मच नमक। नमक आप स्वाद अनुसार डालें। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये सभी मसाले हमें इस मेथी के पराठे में डालने हैं और इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेना है। अब इसका हम आटा गूँथ के तैयार करेंगे दोस्तों। तो आटा जिस तरह से आप नॉर्मली रोटी के लिए, पराठे के लिए लगाते हैं, वैसे ही हमें इसका आटा गूँथना है। तो मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी लिया है और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका आटा गूँथ कर तैयार करेंगे। जब आपको बहुत कुछ अच्छा सा पराठे खाने का मन करे तो ये वाले पराठे आप बहुत जल्दी बना सकते हैं। इन्हें बनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। बस इस तरह से आटा गूँथ लीजिए और हरे धनिए की चटनी के साथ ये पराठा सर्व करिए। तो ये देखिए, मैंने इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए यहाँ पे नॉर्मल आटा गूँथ लिया है। तो अब इस आटे को मैं एक साफ प्लेट में शिफ्ट कर देती हूँ। आटे को हम एक प्लेट में रख दिया और इसे हम ढक के लगभग 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। उससे पहले हम इसमें लगा देंगे एक चम्मच Desi Ghee. तो मैं यहाँ पे इसमें एक चम्मच Desi Ghee इस तरह से लगा के एक बार हाथों से मैश कर देंगे और इसे हमें पाँच से दस मिनट के लिए ढक के रेस्ट के लिए छोड़ देना है। इस बीच आप अपनी फेवरेट चटनी, अचार जो भी आपको पसंद हो उसकी तैयारी कर सकते हैं।
तो मैंने यहाँ पे बाउल से आटे को 10 मिनट के लिए ढक के रख दिया था और हमने यहाँ पे थोड़ा सा सूखा गेहूँ का आटा ले लिया है और इस आटे को हम एक बार थोड़ा सा फिर से अच्छे से मैश कर लेंगे। तो ये आटा हमारा बहुत ही अच्छा गुथाया है। इस तरह से ना ही ज़्यादा टाइट आता है और ना ही एकदम से ढीला। तो हमें यहाँ पे नॉर्मल आटा गूँथना है और इसके पराठे बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो इस तरह से हम एक लोई तोड़ेंगे, जिस तरह से हम रोटी बनाते हैं वैसे ही हमें इसके पराठे बना के तैयार करने हैं। पराठे आप अपनी पसंद से मोटे, पतले, चौकोर जो भी आपको शेप देना चाहे आप बना सकते हैं। मैं यहाँ पे गोल पराठे बनाऊंगी जो देखने में सुंदर लगते हैं। तो इस तरह से हम इसकी एक लोई बना लेंगे और सूखे आटे में इसे डस्ट करेंगे और इसे एक बेलन की सहायता से हम इस तरह से बेल लेंगे। तो मैं आज यहाँ पे थोड़े पतले पराठे बनाऊंगी। पतले पराठे जब आप गर्मा गर्म सर्व करते हैं तो खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो एक बार मैं आपको यहाँ पे तीन से चार पराठे बना के दिखा दूँगी फ्रेंड। तो देखिए इस तरह से हमें इस पराठों को बेल लेना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक मेथी का पराठा यहाँ पे बेल लिया है। इसे मैं साइड कर देती हूँ। इस तरह से मैं यहाँ पे एक दो पराठे और बेल लूँगी। अब चलिए हम पराठे को सेकने के लिए चलते हैं। इस पराठे को सेकने के लिए मैंने गैस पे एक तवा रख दिया है। तवा यहाँ पे गर्म हो गया, उसके ऊपर हम पराठे को रख देंगे और पराठे के टेस्ट को दुगना करने के लिए इस पराठे को हम सेकेंगे देसी घी से। मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप मेथी के पराठे देसी घी में बनाइए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और घी तो सर्दियों में वैसे भी खाना चाहिए, बहुत अच्छा रहता है। तो आप देसी घी में ही पराठे बनाएं और इस साइड से मैं पराठा पलट दूँगी और इसमें हम अपने पसंद से एक से डेढ़ चम्मच देसी घी डालते हुए हमें पराठे को एकदम गोल्डन ब्राउन सेकना है। गर्मा गर्म पराठे आप बनाते जाएं और खिलाते जाएं। सर्दियों में बहुत ही हेल्दी भी रहते हैं क्योंकि ये मेथी से बने हैं और इसमें हम देसी घी लगा रहे हैं, तो ये बड़ों बच्चे सबको बहुत पसंद आएगा। तो इस विंटर सीजन आप ये टेस्टी टेस्टी यम्मी पराठे ट्राई ज़रूर करना फ्रेंड। और दोनों साइड से हम इसी तरह से देसी घी लगा के इसे सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं दूसरी साइड से एकदम गोल्डन ब्राउन चिट्टी आ गई है। इसी तरह से हम दोनों साइड पराठों को सेकेंगे। आप इसे चम्मच से थोड़ा इस तरह से रब करते जाइए, इससे पराठे बहुत ही सुनहरे सिकते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं।
तो देखिए फ्रेंड, दोनों साइड से पराठा बहुत ही सुंदर और बहुत ही टेस्टी सिक के तैयार है। आप इस पे जितना ज़्यादा आपको पसंद है उतना Desi Ghee लगाएं और इसे परोसें। तो ये देखिए मेथी का यम्मी पराठा बनके तैयार है। इसी तरह से हम सारे पराठे बना के यहाँ पे तैयार करेंगे। मैंने यहाँ पे एक बार चार पराठे बनाए हैं, जिसे आज मैं हरे धनिए की चटनी के साथ सर्व करूँगी दोस्तों। तो ये मेथी के पराठे इस विंटर सीजन आप बनाएं, खाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये पराठे की रेसिपी कैसी लगी।